वन कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे। आप सब लोगों की दया से हम लोग भी यहाँ पे बहुत अच्छे हैं और स्वस्थ हैं। तो फ्रेंड्स, होली है, होली का त्यौहार अब कुछ ही दिन के लिए बचा है, लगभग दो तीन दिन के लिए। तो मैं aloo ke papad बनाने जा रही हूँ। वैसे बाकी चिप्स वगैरह तो मेरे पास पहले पिछले साल के बने हुए रखे थे, लेकिन मैंने नहीं बनाया। लेकिन aloo ke papad बना रही हूँ क्योंकि जो aloo ke papad हमारे घर में ज़्यादा पसंद करते हैं, जो मेरा छोटा बेटा है उसको aloo ke papad ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और चिप्स भी बनाऊंगी, उसका भी मैं वीडियो आपको अपलोड करूंगी। चिप्स मैं व्रत वाले बनाऊंगी, तो मैं आपको बताऊंगी कि व्रत वाले चिप्स कैसे बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा पाँच लीटर का कुकर है और इसमें मैंने आलू को, छोटे छोटे आलू हैं, इसमें आप आलू के पापड़ बनाने के लिए छोटे छोटे आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें मैंने आलू को अच्छी तरीके से मसल के धो दिया है, क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है ना कि मिट्टी लगी होती है तो उसको हम थोड़ी देर पानी में भीगने देते हैं और धो करके एक गिलास छोटा पानी, एक छोटा गिलास पानी चढ़ा दी और दो तीन सीटी आ गई। तब मैंने उसको गैस ऑफ कर दिया और जब आलू ठंडा हो गया तो मैंने उसको बाहर, सीटी जब हमारा कुकर ठंडा हो गया तो उसको बाहर निकाल लिया। और जब हल्का सा आलू ठंडा हो गया, यानी कि उसका टेम्परेचर इतना हो गया कि हम आलू छील लें, तब मैंने आलू को छील के रख दिया। और फ्रेंड्स, आलू का पापड़ बनाना बहुत ही आसान होता है। इसमें ना कोई सोडा पड़ता है ना कोई रंग पड़ता है, बहुत ही सिंपल होता है, बहुत ही अच्छा तरीका होता है, बहुत जल्दी बन जाता है और इसमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं पड़ती है। बस आपको इतना ही करना है कि आप आलू को उबालिए और उसमें नमक, मिर्च, जीरा मिलाइए और तुरंत ही रेडी हो जाता है। और बताइए फ्रेंड्स, आप सब लोग के घर में कैसी तैयारियां चल रही हैं होली की? तो जैसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, मेरे घर में तो चल रही हैं उस हिसाब से खोया वगैरह मैंने बना लिया है। और हमारे यहाँ जब गुझिया बनाई जाती हैं तो जब होली जल जाती है फ्रेंड्स, तो होली जलने के बाद जब होलिका दहन होती है तो होलिका दहन के बाद ही हम गुझिया बनाते हैं। उससे पहले हमारे यहाँ होली के टाइम में गुझिया बनाना नहीं होता है। ये कुछ रिवाज होती हैं, ससुराल की रस्में होती हैं जो उनको हमें अमल में लाई जाती हैं, हमको और रीति रिवाज को मानने पड़ते हैं। तो आप लोगों के यहाँ भी ऐसा कुछ होगा। बुंदेलखंड, मैं जहाँ की निवासी हूँ, मैं वहाँ बुंदेलखंड में रहती हूँ, तो बुंदेलखंड का यही रिवाज है और बुंदेलखंड में ही मेरा ससुराल है।
फ्रेंड्स, मैंने थोड़ी ही देर में आलू छील लिया। तो मैंने आपसे कहा था कि इसमें छोटे और बड़े आलू सब तरह के चल सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास ले लिया, गिलास से ही मैं इन आलू को अच्छी तरीके से मैश कर रही हूँ। हमको इतना मैश करना है कि इसमें कोई गिलठी ना रहे। और देसी मैसर तो यही होता है, गांव में अधिकतर तो यही होता है। जहाँ मैं रह रही हूँ वो एक नॉर्मली गांव ही जैसा है। तो आलू से ही आप अच्छी तरीके से मैश कर लीजिए। और मैश करने के बाद फ्रेंड्स, अब हमको क्या करना है कि लाल मिर्च, जीरा और सफ़ेद नमक, इसको हमको पीस लेना है। आप अगर आपके पास पहले से ही पिसा हुआ रखा है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आलू मैश कर लिया फ्रेंड्स, और यहाँ पर देखिए नमक डाल दिया। नमक आप कम ही डालिएगा क्योंकि आलू के हिसाब से लगता है कि आलू ज़्यादा है तो, क्योंकि जब papad सूखता है तो वो नमक कम हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जीरा और लाल मिर्च को पीस रखा है, तो ये भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग मिर्च ऐड करिएगा। आप चाहें तो इसमें आप हरा मिर्च डाल सकते हैं। अगर आप लाल मिर्च खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप हरा मिर्च भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, जीरा हम फ्लेवर के लिए डालते हैं, आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं। आप अपने आवश्यकता अनुसार कुछ भी मिला सकते हैं। और इसको अच्छी तरीके से हमें फेंट देना है, मिला देना है, अच्छी तरीके से गूँथ लेना है। फ्रेंड्स, हमको इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देना है। ऑयल हम डाल देंगे तो इससे क्या होगा कि हमारा आलू चिपकेगा नहीं और papad बनाने में बहुत जल्दी आसानी होगी। ऑयल डाल देंगे, ऑयल से मिला देंगे, थोड़ा सा ही, हमको ज़्यादा नहीं डालना है।
अब फ्रेंड्स ऑयलिंग हमने कर दिया है। अब हम यहीं पे नीचे ही जैसे छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे, पेड़े बना लेंगे। हमको धूप में घंटों बैठने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पे हम आलू का लोई बना लेंगे और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि आप धूप में बैठेंगे नहीं तो आपका सिर वगैरह दर्द नहीं होगा। फ्रेंड्स हम एक पॉलीथीन लेंगे, जो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम वॉशिंग मशीन या फ्रिज वगैरह मंगाते हैं तो ऊपर से एक वाइट पॉलीथीन आती है, पारदर्शी पॉलीथीन, तो उसको हम बिछा देंगे। अगर आप चाहें तो मार्केट से भी आप मंगा सकते हैं। ये हार्डवेयर की दुकान में आपको बीस से तीस रुपया की लगभग दो मीटर मिल जाएगी। और ये मैंने तो ये पॉलीथीन जैसे आती हैं बड़ी बड़ी, तो मैं उनको रख लेती हूँ क्योंकि ये papad चिप्स बनाने के काम आती है। तो इसको मैंने अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया था। अगर आपकी क्लीन हो तो आप गीले कपड़े से पोंछ सकती हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स मैंने चारों किनारे पॉलीथीन बिछाने के बाद पत्थर लगा दिया। पत्थर हम इसलिए लगाएंगे कि हमारे papad उड़ के नहीं गिरेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है ना फ्रेंड्स कि हवा चलती है तो हमारे papad उड़ जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अब हम इसमें लोइया रख देंगे। तो लोइया रखेंगे और एक छोटी पॉलीथीन ले लेंगे फ्रेंड्स, जो फॉल वगैरह की आती है या नमक की भी आप ले सकते हैं। और उससे एक प्लेट में अच्छी तरीके से दबा देंगे तो आपके आपको इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये हमारा जुगाड़ है papad बनाने का। आप चाहे तो papad बनाने की मशीन भी आती है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास वो नहीं है तो मैं नॉर्मली इसी से बना लेती हूँ। और इससे प्लेट से भी आपको वही काम होगा जो आप मशीन खरीदेंगे। तो मुश्किल से आपको दस मिनट लगता है और दस मिनट में आप papad बना लेते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारे थोड़ी देर में ही कितने ढेर सारे पापड़ बन गए हैं। दो लगभग दो ढाई किलो आलू में से आपके बहुत सारे पापड़ बन गए हैं। अब हम इनको धूप में सूखने देंगे और लगभग दिन भर की धूप लगेगी तो हमारे ये पापड़ पलटने लायक हो जाएंगे। और लगभग हमको दो तीन दिन की धूप लगाना है फ्रेंड्स, और दो तीन दिन में हमारे पापड़ सूखने लायक हो जाएंगे। दो दिन की धूप के बाद फ्रेंड्स देखिए हमारे पापड़ ऐसे हो गए हैं। इन पापड़ों को आप एक बार बना लीजिए अपने अकॉर्डिंग क्षमता के हिसाब से, और आप इन्हें साल भर खा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं इनको आपको तल के बताती हूँ कि ये कैसे तलते हैं। तो हम कढ़ाई पे एक सर, सरसों का तेल डाल देंगे और इसको हाई टू मीडियम फ्लेम में रखेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, हमारे पापड़ तल जाते हैं और जा हमको बहुत जल्दी क्विक तलना तलना है और तुरंत ही निकाल लेना है। ज़्यादा देर हमको कढ़ाई पे नहीं छोड़ना है, वरना क्या होगा कि ये बहुत खर हो जाएगा। और बहुत जब पापड़ ठंडा हो जाए तो बहुत ही क्रंची होता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको तवे के ऊपर रख के, तवा गरम करके और पापड़ रख के फिर ऊपर से कपड़े से टैप करके भी आप कपड़े से दबा दबा के भी आप इसको सेक सकते हैं, या आप डायरेक्टली गैस की फ्लेम में सेक सकते हैं। जैसे हम रोटी सेकते हैं, रोटी के हिसाब से भी आप पापड़ को अपने सेक सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो एक बार बताइएगा ज़रूर, और मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फ्रेंड्स, जब ये पापड़ तलने के बाद ठंडा हो जाता है तो ये बहुत ज़्यादा क्रंची हो जाता है ठंडा होने के बाद, और आप इसका आवाज़ सुन सकते हैं।